अच्छा अससलाम अलेकुम बच्चों आज की लैब जो है वह बेसिकली लैब नुबर 5 है जो हम लोगों ने प्रिविश्ली स्किप की दी आज की लैब में बेसिकली जो इसका सेंट्रल आइडिया है यह आज की लैब का जो आप समझें के उन्वान है और जो हम आज करेंगे सब्सक्राइब में बैसरत हुसरत करेंद के यह किए सब्सक्राइब के एक हुस्म्राइब का हमें गोशीर और और में डा ciao प्रिवियस लैब में यह पढ़ा है कि मेरे पास transfer function क्या होता है किसी में system का transfer function को हम devote सरते है h of s से और यह होता है output response of the system and the input that you have provided to the system कि इसका मतला भी यह है कि मेरे पास अगर मैं लफ्स यूस कर रहा हूं transfer function transfer function से मेरा हो यह है कि मेरा system किसी भी input पर किस तरीके से output की शकल दे रहा है output को for create कर रहा है that is determined by my transfer function in short इसको हम system की identity भी कहते है जिस तरीके से हर बंदे के अपना एक CNIC होता है इस तरीके से हर system का अपना एक transfer function होता है transfer function is equivalent to CNIC समझारी इस तरीके से यह बहुत distinct है हर system का transfer function अलग अलग होता है इससे पहले हमें बात करूं तो हम लोग उन्हें previous labs के अंदर एक plant first order second order का transfer function निकाला वो भी हमने निकाला step response है इसी तरीके से जब motor body lab कर रहे है उसमें भी हमने transfer function निकाला via step response हमें बताएं कि मेरे पास किसी इक system के अंदर इन तरीकी के inputs हम लोग दे सकते हैं कौन-कौन से एक मेरे पास होता है ramp input एक मेरे पास होता है pulse input और last मेरे पास होता है step input और यह बात भी हम बहुत भी last को discuss कर चुके हैं कि भाई इन तीन inputs मेंसे why am I only prefering step step use करने का मकसद ही होता है कि मुझे बताए कि step जो है इसकी एक value होती है वो constantly एक जगह आगे रोके है यह case ramp के साथ नहीं है यह case impulse के साथ नहीं है जह है कि तो इसस्थराइब है स्थराइब प्रॉज्परे जारे नहीं है